हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा। स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। बात करेंगे न्यूजीलैंड बास्केटबॉल लीग के बारे में, Otago Nuggets versus Southland Shark के बीच जो मैच होने वाला है उसके बारे में। तो मैं आपको दोस्तों बताऊंगा कि पिछला मैच का रिकॉर्ड क्या रहा था, कौन कौन से प्लेयर्स फॉर्म में है, एस एल जी एल की पिक्स के बारे में बात करेंगे, तो आपको वीडियो पूरा देख लेना है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों ओटागो नगेट्स की बात करूँ तो जहाँ पे दोस्तों ये उतनी अच्छी टीम नहीं है जितनी दोस्तों सामने वाली टीम है साउथलैंड शार्क, ठीक है। क्योंकि साउथलैंड शार्क की बात करूँ दोस्तों उसने टेन मुकाबले खेले, उसने दोस्तों सात मुकाबले जीते हैं, काफ़ी दोस्तों अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, ठीक है। जहाँ पे दोस्तों लास्ट गेम की बात करूँ ओटागो नगेट्स की, तो ओटागो नगेट्स में दोस्तों तीन ऐसे प्लेयर्स हैं जो अपना अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। सबसे पहले एस टीमिंग आपको सेंटर में देखने को मिल जाएगा, जिसने 29 मिनट में 21 पॉइंट, आठ रिबाउंड और एक असिस्ट स्कोर किया था। उसके बाद दोस्तों आपको मिल जाएगा आई मॉस, ठीक है। आई मॉस भी दोस्तों बहुत ही अच्छा दोस्तों फॉरवर्ड खेलता है, चौदह पॉइंट उसने दोस्तों चौदह पॉइंट स्कोरिंग किया था थर्टी सिक्स मिनट में, उसने सात रिबाउंड लिया था और तीन असिस्ट स्कोर किया था, ठीक है। उसके बाद दो रोल प्लेयर है दोस्तों, एटेचन और दोस्तों यहाँ पर रोजर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो एटेचन ने बारह पॉइंट छः रिबाउंड एक असिस्ट स्कोर किया था। रोजर की बात करो तो पाँच में सॉरी उसने पाँच पॉइंट और दोस्तों चार रिबाउंड और चार असिस्ट स्कोर किया था, ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें कोई उतना अच्छा प्लेस देखने को आपको नहीं मिलेगा। जहाँ पे पी मेमोशिया की बात करो तो फोर पॉइंट फाइव ग्रेड का खिलाड़ी है, पिछले दोनों गेम में पाँच पाँच पॉइंट स्कोरिंग किया था उसने। उसका दोस्तों मैकबेनी ग्रिफिन आपको देखने को मिल जाएगा, ये भी दोस्तों फॉरवर्ड खेलता है। नॉक्स को दोस्तों टाइम नहीं मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों जी मेके सॉरी जी मेके के बारे में दोस्तों बोलना भूल गए, ये पावर फॉरवर्ड खेलता है और दोस्तों इस टीम का सबसे बेस्ट में दोस्तों थर्ड नंबर पे आता है। पहले दोस्तों टिमिंस, उसके दोस्तों आई मोस और दोस्तों जी मेके दोस्तों आपको मिल जाएगा थर्ड नंबर पे। थर्टी फोर मिनट में उसने बारह पॉइंट टेन रिबाउंड और दो असिस्ट उसने स्कोर किया था। फ्रेंड्स न्यूजीलैंड बास्केटबॉल की स्टार्टिंग लाइनअप आपको मैं यहाँ पे सेंड कर दूंगा, स्कोर आपको मैं यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दूंगा, एसएल और जीएल की टीम दोस्तों आपको अपडेट करके यहाँ पे सेंड कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों ये सारी की सारी विनिंग है जहाँ पे हम एनबीए खेलते हैं, आप दोस्तों देख सकते हो, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, अगर आपको भी कुछ इसी तरह से विन करना है तो टेलीग्राम हमारा ज़रूर ज्वाइन करें। फ्रेंड्स आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने में दिक्कत आ रही है तो टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है Flame Sports, आपको दो चैनल मिलेगा, एक ट्वेंटी टू के वाला, एक ट्वेंटी नाइन के वाला। ट्वेंटी नाइन के वाला टोटली फेक है, ओनली जो आपको ट्वेंटी टू के सब्सक्राइबर वाला चैनल है, यानी कि बाईस हज़ार सब्सक्राइबर वाला चैनल है, इसमें ही आपको ज्वाइन करना है। अभी दोस्तों ओटागो नगेट्स ने यहाँ पे दोस्तों आपके लास्ट मैच के बारे में हमने बात की, अभी दोस्तों सेकंड लास्ट मैच के बारे में बात करेंगे, ठीक है। जहाँ पे दोस्तों आई मोस ने 24 पॉइंट और रिबाउंड और दोस्तों उसने वन असिस्ट स्कोर किया था। टिमिंस ने दोस्तों 31 पॉइंट सोलह रिबाउंड और तीन असिस्ट स्कोर किया था। उसके बाद दोस्तों रोजर एटिचन और जीमेके के बारे में बात करेंगे। जीमेके की बात करें तो twenty three एट रिबाउंड और दो असिस्ट स्कोर किया था, जहाँ पे रोजर ने एट पॉइंट सात रिबाउंड और तीन असिस्ट स्कोर किया था। जहाँ पे दोस्तों एडिशन की बात करूँ तो एडिशन ने दोस्तों छः पॉइंट चार रिबाउंड और तीन असिस्ट स्कोर किया था, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों ओटागो नगेट्स का यहाँ पे रिकॉर्ड, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अच्छी टीम साउथलैंड शार्क जो इस लीग में सबसे अभी अच्छा रिकॉर्ड धरा रही है, अब सबसे बेस्ट लग रही है। उसके पास पांच खिलाड़ी का कॉम्बिनेशन दोस्तों वो बहुत ही ट्राई कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आता है दोस्तों केलमन पोतो। केलमन पोतो इस टीम का सबसे मेन खिलाड़ी है जो आपको पावर फॉरवर्ड सेंटर खेलता हुआ मिल जाएगा। थर्टी फाइव मिनट में दोस्तों उसने सत्रह पॉइंट, उसने ग्यारह रिबाउंड और छः असिस्ट स्कोर कर लिया था। जहाँ पर रोल उसके बाकी स्टार्टिंग लाइनअप की बात करें तो ये बटन आपको देखने को मिल जाएगा। थर्टी फाइव मिनट में उसने पंद्रह पॉइंट वन दोस्तों रिबाउंड और पाँच असिस्ट स्कोर किया था। उसके बाद दोस्तों सी बेल्जर आपको देखने को मिल जाएगा, ये भी अच्छा है दोस्तों। थर्टी सिक्स मिनट में नाइनटीन पॉइंट दो रिबाउंड और तीन असिस्ट स्कोर किया था। उसके बाद दोस्तों और एक खिलाड़ी है बी इंजर, ठीक है। बी इंजर की बात करूँ तो चौदह पॉइंट दो रिबाउंड और तीन असिस्ट दोस्तों उसने स्कोर कर लिया था। तो ये तीन तो अच्छे होने वाले हैं केलमन पोतो के साथ, ठीक है। क्रेडिट इशू का मेंटेन करने के लिए किसी न किसी एक प्लेयर को दोस्तों ड्रॉप करना पड़ेगा। कनिंघम की दोस्तों बात करूँ सेंटर में है, सत्रह क्रेडिट का दोस्तों खिलाड़ी है। थर्टी फाइव मिनट में उसने तेरह पॉइंट सात सॉरी दोस्तों नौ रिबाउंड और एक असिस्ट स्कोर कर लिया था, ठीक है। बाकी दोस्तों पांच खिलाड़ी तो बहुत ही अच्छे होने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों बेंच प्लेयर्स की बात करूँ तो बेंच प्लेयर्स में दोस्तों यहाँ पे दोस्तों गिलोली गिलोली अच्छा ऑप्शन है, लेकिन उसको टाइम मिलेगा तो उसको दोस्तों लास्ट के दो गेम से मैं देख रहा हूँ टाइम नहीं मिल रहा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सेकंड मैच की बात करूँ तो सेकंड मैच में दोस्तों बटन अच्छी तरीके से खेला था, सत्ताईस पॉइंट और चार रिबाउंड। यहाँ पे भी इंजर भी दोस्तों नाइनटीन पॉइंट तीन रिबाउंड। लेकिन दोस्तों बटन की बात करूँ तो two point one steal per game average कर रहा है, जहाँ पे भी इंजर सॉरी सी इंजर या तो फिर बी सॉरी सी बेल्चर की बात करूँ, सी बेल्चर दोस्तों one point eight steal per game average कर रहा है। केलमन पोता दोस्तों one point one steal per game average कर रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सारे के सारे रिकॉर्ड से आप यहाँ पे एक बार डाल सकते हो अपनी नज़र। उसके बाद दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम की बात करें, मैं पीजी में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पॉइंट गार्ड सेक्शन में। सी बेल्जर अपनी एसएल की टीम के लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा, जहां पे आर रोजर की बात करूं एक ग्रैंड लीग के लिए पॉइंट पिक हो सकता है दोस्तों, ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट पिक हो सकता है। बाकी डी कॉक्स को सजेस्ट नहीं करूंगा, यहाँ पे सारे प्लेयर्स को सजेस्ट नहीं करूंगा। यहाँ पे लेना है तो हेलो को ले सकते हो, अगर आपके पास दोस्तों क्रेडिट इश्यू है तभी आप हेलो को लेना। उसका जगह दोस्तों यहाँ पे बात करें तो बटन अच्छा रहेगा, बटन ओनली 62% लोग ले रहे हैं, तो बटन को दोस्तों एक दो टीम में आप ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि वो पंद्रह क्रेडिट का है। उसके बाद दोस्तों ये को सजेस्ट नहीं करूँगा, व्हीलर को सजेस्ट नहीं करूँगा, ये बार्सले को सजेस्ट नहीं करूँगा। बार्सले खेला था लेकिन बहुत ही कम। पी मोमोसिया दोस्तों सजेस्ट करूँगा क्योंकि यहाँ पे सेफ क्रेडिट में जो छोटा प्लेस है वो क्रेडिट में सबसे बेस्ट रहेगा।
उसके बाद दोस्तों आई मोस्ट ग्रैंड लीग की नंबर वन पिक है दोस्तों इस मैच के लिए। Second number one pick sorry second pick की बात करूँ तो कैलवन पोतो रहेगा, जो बहुत ही बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, ठीक है। याद रखना दोस्तों आई मोस और कैलवन पोतो इस मैच के लिए ग्रैंड लीग की बहुत ही अच्छी पिक है, जहाँ पे अपने दोस्तों कैलवन पोतो को आप अपनी एसएल के टीम में भी ट्राई कर सकते हो अगर आपके पास क्रेडिट है तो। उसका दोस्तों गिलोली के बारे में मैंने आपको बता दिया कि उसको टाइम दोस्तों नहीं मिल रहा, अगर इसको बीस पच्चीस बीस से बाईस मिनट भी अगर खेलने के लिए मिलता है तो एक आपके लिए अच्छा स्कोरिंग करके दे सकता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। उसका दोस्तों मैकबिनी ग्रिफिन है, बहुत ही कम खेल रहा है, एट क्रेडिट का दोस्तों खिलाड़ी है, आप ले सकते हो। टी को भी दोस्तों पाँच सात मिनट उसको खेलने के लिए मौका मिल रहा है, बाकी दोस्तों आपको प्लेयर्स को अवॉइड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों बी इंजर की बात मैंने की, जो आपके लिए अच्छा हो सकता है कम क्रेडिट में, ठीक है। अटेचन दोस्तों ग्रैंड लीग की पिक रहेगा, आप अपने एसएल की टीम में भी दोस्तों एटेचन को ले सकते हो, एटेचन बारह क्रेडिट में अच्छा रहेगा। उसका दोस्तों जी मेके के बारे में मैंने आपको बोला कि ये बहुत ही अच्छी पिक है जो इसको आप अपनी एसएल की टीम में ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेंटर में टीमिन सबसे बेस्ट रहेगा, कनिंघम ग्रैंड लीग की पिक है दोस्तों, ये यह सारे सजेस्ट मैं आपको नहीं करूँगा, ठीक है। यहाँ पे एल मेक रहे हैं, लेकिन उतना अच्छा दोस्तों परफॉर्मेंस मेरे ख्याल से वो नहीं दे रहा, ठीक है, इसलिए आप उसको भी अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि फोर पॉइंट फाइव रेट में हमको यहाँ पे पी मेमोशिया मिल रहा है तो उसको ले सकते हो आप। उसके बाद एक सेफ टीम की बात करूँ तो सेफ टीम के लिए दोस्तों बेल्जर सही है, यहाँ पे बटन ले सकते हो। यहाँ पे दोस्तों गिलोली टाइम नहीं मिल रहा है इसलिए मैं उसको अभी नहीं ले रहा हूँ, बिंजर है। उसका दोस्तों टीमिन्स है, और यहाँ पे आ, मैंने कहा गया पी मोमोसिया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेंटर की बात करूँ, सेंटर सॉरी पावर फॉरवर्ड में कैलवन पोतो को लेना चाहता हूँ, मैं क्या को सबसे पहले लूँगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कैलवन पोतो का यहाँ पे क्रेडिट नहीं है, आपको दोस्तों बटन को निकालना पड़ेगा तभी आप कैलवन पोतो को ले सकते हो, ठीक है। इसकी वजह से दो अगर गिलोली दोस्तों टाइम मिलेगा तो गिलोली अच्छी पिक रहेगा, और दोस्तों यहाँ पे रहेगा अच्छी पिक हेलो। तो प्रीव्यू आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। एक कॉमन कॉम्बिनेशन है, इसमें अगर आपको चेंजेस करना है तो हेलो की जगह और दोस्तों गिलोली की जगह आपको यहाँ पे कोवे को लेना है, और बारह क्रेडिट का आपको बस बचेगा तो एडेचन या तो फिर दोस्तों यहाँ पे आप, आप रोजर देख सकते हो, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग लाइनअप का इन्फॉर्मेशन, उसके बाद स्कोर का इन्फॉर्मेशन आने के बाद फाइनल टीम के बारे में दोस्तों आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर सेंड करूँगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूले। उसका दोस्तों स्टार प्लेयर और वाइस कैप्टन की बात करेंगे। स्टार प्लेयर के लिए दोस्तों इस मैच में टीमिंग्स बहुत ही बेस्ट रहेगा, यानी कि कैप्टन के लिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों वाइस कैप्टन की बात हो तो कैलमन पोतो सबसे बेस्ट रहेगा दोस्तों वाइस कैप्टन के लिए, अगर अपने अपनी टीम में लेना है तो। अगर कैलमन पोतो को नहीं लिया तो दोस्तों यहाँ पे बेल्चर अच्छा ऑप्शन रहेगा, ठीक है, और यहाँ पे रहेगा बटन अच्छा ऑप्शन। तो ये अच्छा अच्छा ऑप्शन रहेगा दोस्तों वाइस कैप्टन के लिए जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। जो ग्रैंड लीग की पिक्स बताई वो भी दोस्तों आपको ज़रूर से ज़रूर अपनी टीम में यूज़ करनी है। तो bye bye friends, Hare Krishna, take care.